मेरा नाम Himanshu Patel है और मैं गुजरात के एक Punsari village का गांव का सरपंच हूँ। बेसिकली ये village India का मॉडल village इस गांव को सेंट्रल गवर्नमेंट ने डिक्लेरेट किया है। मुझे Deshpande Foundation की ओर से यहाँ आने का मुझे मौका मिला और Development इस सभी लोगों से मिलने का जो मौका मिला, इससे मैं बहुत खुश हूँ। मैं वैसे तो पहली बार इस फंक्शन में आने का मुझे मौका मिला है। वैसे Deshpande Foundation का मैंने नाम बहुत पहले जब मैं काम कर रहा था रूरल ग्रामीण क्षेत्र में, तब से मैंने इस गांव का नाम सुना, इस फाउंडेशन का नाम मैंने सुना था। और फाइनली मुझे जब आने का यहाँ पे मौका मिला, मैंने देखा, मुझे बहुत प्रसन्नता हुई है। बहुत अलग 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 सेक्टर के लोगों से मिलना जुलना हुआ। वैसे तो वह वैसे तो मैं ग्रामीण क्षेत्र से हूँ, एक सरपंच की इलेक्टेड पर्सन की ज़िम्मेदारी निभा रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे जितने लोग मिले और जिनकी सोच और जिनकी आ, सोच से ग्रामीण क्षेत्र में क्या क्या चीज़ें परिवर्तन आ सकती है, वो मैंने ऑलरेडी डन किया है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मुझे यहाँ से सीखने को भी मिली है। मैं पहली बार इस Deshpande Foundation की ओर से जो आज फंक्शन हो रहा है दो दिन का, इनमें मैं पार्टिसिपेंट हुआ हूँ। मैंने यह तय किया है कि जितने समय तक, जितने टाइम तक एक फाउंडेशन की ओर से प्रोग्राम होते रहेंगे हर साल, मैं हर साल ऐसे इवेंट में पार्टिसिपेंट होऊंगा। मैं अगर सरपंच के दौर के ऊपर हूँ या नहीं हूँ, लेकिन as a volunteer base के ऊपर भी मैं इस आने वाले दिनों में भी Deshpande Foundation की ओर से जो प्रोग्राम हो गए, इवेंट हो गए, उसमें मैं ज़रूर पार्टिसिपेंट होऊंगा। बहुत अच्छी चीज़ मुझे ये लगी है जो हर एक सेक्टर के लोग यहाँ पे आ रहे हैं। ऐसे नहीं है कि कॉरपोरेट सेक्टर के ही है, ऐसे नहीं है कि क्या एनजीओ से ही है, हर अलग अलग लेवल के लोग यहाँ पे मिले हैं। सभी के विचार, सभी की सोच, एक दूसरे के साथ नॉलेज शेयरिंग भी बहुत अच्छा हुआ है। और अब सिर्फ सोच ही नहीं, जिन्होंने वास्तविक रूप के ऊपर कुछ किया है, सोसाइटी के लिए किया है, देश के लिए किया है, समाज के लिए किया है, ऐसे लोगों से भी मिलने का मौका मिला। मैंने अक्षय पात्र के बारे में सुना था, लेकिन आज उनके मुंह से, उनके जो स्टार्टिंग जर्नी से सुन के भी मैं बहुत कुछ प्रभावित हुआ हूँ। देश से मैं प्रभावित हुआ हूँ कि इन्होंने एक ऐसा अच्छा फाउंडेशन रच के बहुत सारे लोगों के लिंक जोड़ा है। जैसे एक माला होती है और माला में अलग अलग प्रकार के लोग माला के एक अलग अलग प्रकार के मणिके उसके साथ जुड़े होते हैं, ऐसे पूरे देश के अलग अलग विभिन्न क्षेत्र से एक माला के दौर के ऊपर आज यहाँ पे हमें सबको इकट्ठा होने का मौका मिला है। I am thank you thank you so much कि मुझे इस इवेंट में पार्टिसिपेट किया और मुझे इनवाइट किया, इसलिए Deshpande Foundation का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मैंने जो जितना समझा है यहाँ आने के बाद कि ग्रास रूट के साथ तो कनेक्ट ऑलरेडी है ही कि विलेज पीपल के साथ उनका कनेक्शन है और विलेज पीपल के साथ वो मिलके बहुत सारे प्रोग्राम, अवेयरनेस प्रोग्राम हो या उनके लाइवलीहुड के हो, एग्रीकल्चर के हो, उनमें तो Deshpande Foundation ऑलरेडी काम कर रहा है। लेकिन मैं जहाँ तक ग्रामीण क्षेत्र में काम करता हूँ तो लोकल जो लीडर्स है उनको भी इस चीज़ के साथ जोड़ना पड़ेगा। डायरेक्टली पीपल के साथ तो हम कनेक्टिंग होते ही है, तो नंबर ऑफ विलेज में पाँच, पंद्रह या बीस, पच्चीस या पचास या सौ लोगों के साथ हम कनेक्ट हो पाएंगे। लेकिन अगर मास लेवल के ऊपर उनको कनेक्ट होना है तो बहुत सारे गांव में अलग-अलग सेक्टर के जो लीडर्स हैं उनको इस चीज़ में लाना पड़ेगा, ताकि वो लीडर की सोच को लोग फॉलो करते हैं और वो सही लीडर अगर सिस्टम में आएंगे, देश फाउंडेशन फाउंडेशन के साथ जुड़ेंगे, मैं मानता हूँ कि बहुत सारे जुड़े भी होंगे, लेकिन अगर ऑल ओवर कंट्री के साथ करना है तो ऐसे अच्छे-अच्छे लीडर्स भी बहुत सारे हैं, उनको यहाँ तक कनेक्ट हो और वो Deshpande Foundation की सोच को गांव के विलेजर्स को अलग-अलग लेवल के ऊपर वो लेके जाए, तो मैं मानता हूँ कि जो स्केलअप हुआ है उससे अच्छा भी स्केलअप हो सकता है। मैं यहाँ से घर एक ही चीज़ ले जा रहा हूँ कि मैंने एक गांव मॉडल विलेज बनाया है, वो बहुत कम है। Deshpande Foundation ने जो काम किया है और यहाँ पे जो लोग आए हैं उनकी बात सोच के लगता है कि मैंने कुछ भी नहीं किया। इंडिया का मॉडल विलेज होने के बाद मैं सिर्फ एक गांव में काम कर सका हूँ। मुझे आज ये सीखने को मिला है कि अगर Deshpande Foundation इतने बड़े लेवल पे के ऊपर इतने हज़ारों वॉलंटियर के साथ पूरे कंट्री में काम कर रहा है, तो मुझे भी एक नहीं, मुझे एक हज़ार स्मार्ट विलेज और मुझे बनाना है। यही सोच को मैं अपने साथ घर ले जा रहा हूँ। Development Dialogue सुनते ही मुझे आज बहुत सारे चेहरे जो मिले, बहुत सारे चेहरे मेरे आँख के सामने आएंगे कि जिन्होंने बहुत कुछ अच्छा काम किया है और एक खूबसूरत कैंपस मुझे देखते ही मेरी आँख के सामने आएंगे। कल शाम का जो इवेंट हुआ इन्फोसिस में, वो देश सर ने बताई हुई बातें मुझे याद आएगी। तो Development Dialogue सुनते ही बहुत सारी चीज़ें मेरे मन में, मेरे आँख के सामने आना शुरू हो जाएगी। एक जोश के भरे हुए मेरे दो दिन ये Development Dialogue के है।